एक लड़की को दोस्ती तोड़ना इतना महंगा पड़ जाएगा उसने कभी सोचा नहीं था। दरअसल एक लड़की लड़के से दोस्ती तोड़ना चाहिए तो लड़के ने उसके अश्लील फोटो और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दी। तो अगर आप भी किसी से दोस्ती कर रखे हैं या किसी से दोस्ती तोड़ने का सोच रहे हैं तो उससे पहले इस वीडियो को जरूर देख लीजिए ताकि आप आने वाले संकट को दूर कर सके। बाकी क्या है यह पूरा मामला और आगे उस लड़के के साथ क्या कुछ होता है वह सब आपको आगे के वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। अगर आप किसी से दोस्ती करते हैं और उस दोस्ती को तोड़ना भी चाहते हैं तो थोड़ा समय दीजिए ताकि आप भी समझ सके और जिससे दोस्ती तोड़ने वाले हैं वो भी समझ सके। लेकिन आज का ऐसा ज़माना है कि लोग छोटी-छोटी बातों पर बहुत जल्दी ही नाराज़ हो जाते हैं। वो इतना गुस्सा हो जाते हैं कि वह क्या करते हैं वह उनको भी समझ नहीं आता है। दरअसल ऐसा ही एक मामला सामने आया है जहां एक लड़की को एक लड़के से दोस्ती तोड़ना महंगा पड़ गया। उस लड़की ने उस लड़के से दोस्ती तोड़ा तो उस लड़के ने उस लड़की के साथ बदतमीजी की, उसके अश्लील फोटो वीडियो को सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। इतना ही नहीं, अपने दोस्तों के साथ मिलकर उस लड़की को खूब परेशान करने लगा। उन लोगों की वजह से लड़की हमेशा परेशान रहने लगी। उसके घर वालों पर भी सवाल खड़े हो गए। बात सिर्फ इतनी सी थी कि इस लड़की ने उस लड़के से दोस्ती रखने से इनकार कर दिया, जिसके चलते लड़के ने इस लड़की के साथ वह सब किया। दरअसल यह पूरा मामला मुजफ्फरपुर के मनियारी का है, जहां एक लड़की एक लड़के से दोस्ती तोड़ती है तो लड़का उसका आपत्तिजनक फोटो और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर देता है। लड़का उसी शहर के बहलखाना रोड का रहने वाला है। वहीं ये सब के बाद से लड़की घर में डर कर बैठने लगी। काफी दिनों तक ऐसे ही परेशान रही। जब खूब परेशान होने लगी तो मनियारी थाने में जाकर लड़के के खिलाफ केस दर्ज करवा देती है, जिसके बाद लड़की के मामले को दर्ज कर लिया जाता है और पुलिस लड़के की छानबीन में जुट जाती है। शिकायत दर्ज करवाते हुए लड़की ने बताया कि हम दोनों की दोस्ती कुछ दिन पहले ही हुई थी और मैंने दोस्ती तोड़ दी। फिर लड़का मुझे खूब परेशान करने लगा। वह लड़का मूल रूप से छपरा जिले के पसरा थाना क्षेत्र का रहने वाला है। यहाँ पर अपने नाना नानी के पास रहता था। इसी दौरान मेरी उससे दोस्ती हुई और जब मैंने दोस्ती तोड़ दी तो वह मुझे अपने दोस्तों के साथ मिलकर परेशान करने लगा। वह और उसके दोस्त पांच अलग अलग मोबाइल से फोटो और वीडियो भी वायरल कर दिए। वहीं इन सब मामलों को लेकर मनियारी थानेदार संतोष कुमार रजक से बातचीत किया गया तो उन्होंने बताया कि प्राथमिकी दर्ज कर मामले की छानबीन में हम लोग जुट गए हैं और उस लड़की और उसके दोस्तों के मोबाइल में सीडीआर को खंगाला जा रहा है। हम लोगों ने गंभीरता से इस मामले को लिया है और उधर उस लड़के और उसके दोस्तों से पूछताछ की जा रही है। यह भी देखा जा रहा है कि उस लड़के ने कितने लोगों को और कहां-कहां फोटो और वीडियो वायरल किए हैं। बाकी ज़रूरत पड़ने पर दोबारा उस लड़की से भी पूछताछ की जाएगी, जिसके बाद जो भी सच्चाई निकलकर सामने आएगी उसे सामने रखा जाएगा। बाकी जो गुनाहगार होगा उसको सजा मिलेगी।
ज़रूरत है इसे समझने की। अगर हम किसी से दोस्ती कर लेते हैं, हम नहीं समझ पाते हैं कि सामने वाला उस दोस्ती को लेकर कितना सीरियस है। तो अगर आपको दोस्ती तोड़ना है तो आप धीरे धीरे तोड़िए, उसको भी थोड़ा टाइम दीजिए, वह भी कुछ सोच समझ सके और आप भी कुछ सोच समझ सके। ऐसे दोनों के लिए ही अच्छा होगा। लेकिन जल्दबाजी में कोई भी फैसला ले लेना ये सही नहीं है। बाकी इस खबर में बस इतना ही। इस पूरे मामले को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में बताएं। इस वीडियो को लाइक शेयर करें। अगर आप यह वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।